आनुवांशिक पदार्थ अर्थात Heredity Material के अंतर्गत सब कुछ चित्र सहित आपको समझाएंगे, जिसमें से आनुवांशिक पदार्थ क्या है, आनुवांशिक पदार्थ की खोज किसने की, न्यूक्लिक अम्ल क्या है, इसकी खोज किसने की, न्यूक्लिक अम्ल के प्रकार, DNA क्या होता है, इसकी खोज किसने की, डीएनए कहां पाया जाता है, डीएनए की रासायनिक संरचना, DNA का वाटसन एवं क्रिक मॉडल या डीएनए अणु की द्विकुंडली संरचना इसी को कहा जाता है, डीएनए की पैकेजिंग जो मुख्यतः न्यूक्लियोसोम की संरचना उसको भी इसी में समझाएंगे। डीएनए पैकेजिंग के अंतर्गत डीएनए के कार्य, RNA की पूरी जानकारी, चाहे वो उसकी संरचना हो, चाहे प्रकार हो, चाहे कार्य हो, सब कुछ चित्र सहित आपको डिटेल से समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले
आनुवांशिक पदार्थ क्या है अथवा इसकी परिभाषा को समझ लेते हैं। तो हमने आप लोगों को निषेचन या फर्टिलाइजेशन वाले वीडियो में बताया था कि जब नर और मादा युग्मक कोशिकाओं का संयुग्मन होता है या नर और मादा कोशिकाएं आपस में मिलती हैं तो एक नई कोशिका बन जाती है जिसे युग्मनज अथवा अंग्रेजी में जायगोट कहते हैं। जैसे मानव में देखा जाए तो नर युग्मक शुक्राणु और मादा युग्मक अंडाणु होता है, और जब इनका संयुग्मन होता है दोनों का, यानी जब शुक्राणु और अंडाणु आपस में मिल जाते हैं तो युग्मनज या जायगोट बन जाता है। अब ये जो जायगोट बना या बार बार विभाजित होता है और इसमें सेल डिवीजन होने से एक धीरे धीरे करके बड़ा जीव बन जाता है। अब ये जो युग्मनज या जायगोट है इसमें माता और पिता दोनों के आनुवांशिक लक्षण होते हैं। इसमें इन आनुवांशिक लक्षणों की सूचनाएं संकेतों के रूप में होती हैं। इसी पदार्थ को आनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। तो यह आनुवांशिक पदार्थ संतानों में जाता है और वहां जाकर विकसित भी होता है, ये परिभाषा में बताया गया है। तो कुल मिलाकर के कहें तो ऐसा पदार्थ जो माता पिता के लक्षणों को उनकी संतानों में ले जाता है आनुवांशिक पदार्थ कहलाता है। परिभाषा आपको समझ में आ गई होगी। चलिए अब आनुवांशिक पदार्थ की खोज का संक्षिप्त इतिहास जान लेते हैं। इन लोगों ने, इन वैज्ञानिकों ने ये तय किया, बहुत सारे प्रयोग किए और प्रयोगों के आधार पर ये निष्कर्ष निकाला कि जो आनुवांशिक पदार्थ है ये न्यूक्लिक अम्ल है, प्रोटीन आनुवांशिक पदार्थ नहीं है। चलिए अब न्यूक्लिक अम्ल की खोज कैसे हुई, यानी डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लिक एसिड के बारे में जान लेते हैं। तो न्यूक्लियस से प्राप्त होने के कारण फ्रेडरिक माइसर ने इस पदार्थ को न्यूक्लिन नाम दिया। चूंकि ये न्यूक्लियस से प्राप्त हुआ था, यानी पस कोशिकाओं के केंद्रक से प्राप्त हुआ था, इसलिए फ्रेडरिक माइसर ने कहा कि ये न्यूक्लिन है, इसका नाम बताया न्यूक्लिन है। अब चूंकि इसकी प्रकृति कैसी थी, अम्लीय थी, एसिडिक थी, इसलिए वैज्ञानिक अल्टमान ने कहा कि ये न्यूक्लिन न्यूक्लिक अम्ल है। अब अल्टमान जो थे इन्होंने बताया कि न्यूक्लिक अम्ल है। कुछ समय बाद ही कोसेल ने सन अठारह में न्यूक्लिक अम्ल के रासायनिक घटकों का पता लगाया। इसके बाद धीरे धीरे करके सन अठारह सौ तिरानबे में वैज्ञानिक कौशल ने न्यूक्लिक अम्ल में कौन कौन से घटक पाए जाते हैं इसका पता लगाया। इसके लिए कोसेल को सन 1910 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया या उनको नोबेल पुरस्कार मिला। शीघ्र ही यह भी पता चल गया कि कोशिकाओं में दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं। अब वैज्ञानिकों ने धीरे धीरे करके यह भी पता लगा लिया कि कोशिकाओं में कितने प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, तो कहा दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं। तो न्यूक्लिक अम्ल कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के। कौन कौन से? पहला DNA और दूसरा RNA. DNA का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल और दूसरा RNA का पूरा नाम राइबोन्यूक्लिक अम्ल या राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो दो प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल हो गए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल और राइबोन्यूक्लिक अम्ल।
अब इन दोनों में से जो DNA है, यानी जो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल है, यह मुख्य रूप से केंद्रक में पाया जाता है या केंद्रक में होता है, तथा जो RNA है या राइबोन्यूक्लिक अम्ल है, इसकी मात्रा केंद्रक में कम होती है और कोशिका द्रव्य में अधिक पाया जाता है। यानी डीएनए कहाँ पाया जाएगा? मुख्य रूप से केंद्रक में, और RNA, RNA की मात्रा कहाँ? केंद्रक में कम, लेकिन कोशिका द्रव्य में अधिक होती है। और बता दें आपको कि कुछ वायरसों में RNA किंतु अन्य वायरसों में डीएनए अनुवांशिक पदार्थ होता है। यानी कुछ ऐसे वायरस होते हैं जिसमें RNA पाया जाता है, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें डीएनए आनुवांशिक पदार्थ पाया जाता है। तो बहुत सारे प्रयोगों के द्वारा सिद्ध हुआ है कि डीएनए ही आनुवांशिक पदार्थ होता है।
तो चलिए अब इस डीएनए अणु की रासायनिक संरचना को ठीक से समझा देते हैं, अर्थात केमिकल कंपोजिशन ऑफ डीएनए को चित्र से समझा देते हैं।
प्रत्येक डीएनए बृहदाणु डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड नामक मोनोमर्स का बना पॉलीमर होता है। कहने का मतलब यह है कि हर एक डीएनए अणु बड़े अणु डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड के एकलकों का बना बहुलक होता है। अब इसे बहुलक क्यों कहा जाता है? तो डीएनए है वो किसका बना होता है? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का बना होता है। और डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड कई यौगिकों के एक साथ जुड़ने से बनता है, यानी इसमें कई सारे यौगिक होते हैं जो मिलकर के डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का निर्माण करते हैं, इसीलिए बहुलक इसे कहा गया है। इस प्रकार से विभिन्न न्यूक्लियोटाइड के जुड़ने से बनी पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला बहुलक अथवा पॉलीमर कहलाती है। चलिए आगे आते हैं। प्रत्येक डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड अणु तीन यौगिकों के जुड़ने से बनता है। तो डीएनए अणु तीन यौगिकों के मिलने से बनता है। उनमें से पहला है पेंटोज शर्करा। तो पेंटोज शर्करा, इसमें राइबोज शर्करा पाई जाती है। फिर दूसरा है फास्फेट समूह, तीसरा है नाइट्रोजनी क्षारक या नाइट्रोजन बेस। चलिए इन तीनों को संक्षिप्त रूप से जल्दी से एक एक करके समझ लेते हैं। तो पहला है पेंटोज शर्करा या पेंटोज शुगर। तो इसमें कुल मिलाकर के डीऑक्सीराइबोज शर्करा होती है, यानी C five H ten O four होता है। और इसमें कार्बन परमाणुओं को प्राइम नंबर से व्यक्त करते हैं, एक दो तीन चार पांच, इस तरह से प्रदर्शित किया जाता है। कार्बन परमाणुओं को नंबरों से दर्शाया जाता है। इसे पेंटोज शर्करा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनमें पांच कार्बन होते हैं, इसीलिए इसे पेंटोज शर्करा कहते हैं। बता दें कि यदि यहाँ RNA आनुवंशिक पदार्थ होता, चूंकि हम यहाँ DNA बता रहे हैं, अगर यहाँ पर RNA आनुवंशिक पदार्थ की संरचना होती, रासायनिक संरचना, तो उसमें डीऑक्सीराइबोज की जगह पर राइबोज शर्करा होती। चूंकि यहाँ पर हम DNA बता रहे हैं इसलिए डीऑक्सीराइबोज शर्करा है। चलिए अब आते हैं दूसरे फास्फेट समूह पर। फास्फेट समूह या फास्फेट ग्रुप के अंतर्गत केवल फास्फोरिक अम्ल आता है, जिसे PO4 से व्यक्त करते हैं। फिर तीसरा है नाइट्रोजनी क्षारक। नाइट्रोजनी क्षारक या नाइट्रोजनस बेस कहा जाता है। तो इसमें कुल मिलाकर के इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला प्यूरीन क्षारक या प्यूरीन बेस और दूसरा है पिरिमिडीन क्षारक या पिरिमिडीन बेस। अब पहले को प्यूरीन क्षारक को देख लेते हैं। तो प्यूरीन क्षारक को दो भागों में बांटा गया है। पहला है एडिनिन, इसे ए से व्यक्त किया जाता है, और दूसरा है ग्वानिन, इसे जी से व्यक्त किया जाता है। तो प्यूरीन क्षारक दो चीजों से मिलकर बना है, एडिनिन और ग्वानिन। फिर आते हैं पिरिमिडीन क्षारक पर या पिरिमिडीन बेस पर। तो ये भी दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, थायमीन और साइटोसिन। थायमीन को टी से व्यक्त किया जाता है या टी से प्रदर्शित करते हैं, और साइटोसिन को सी से प्रदर्शित किया जाता है। एक बात यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है कि DNA की संरचना में केवल थायमीन और साइटोसिन होता है। ये पिरिमिडीन की बात कर रहे हैं। पिरिमिडीन जो क्षारक हैं, DNA की संरचना में थायमीन और साइटोसिन होता है, जबकि अगर RNA की संरचना होती तो RNA की संरचना में थायमीन की जगह पर यूरेसिल पाया जाता है। क्या होगा अगर RNA की संरचना है तो थायमीन की जगह पर जो पिरिमिडीन क्षारक है वहां पर यूरेसिल होगा। ये चीज आप याद रखेंगे। तो इस प्रकार से अब तक की हम लोगों ने जाना कि पेंटोज शर्करा, फास्फेट समूह और नाइट्रोजन बेस, इन तीन चीजों से मिलकर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड का अणु बनता है अथवा DNA बनता है। अब एक बात ये कि यदि इन तीनों में फास्फेट ना हो तो न्यूक्लियोसाइड उसे कहेंगे। यानी इन तीनों में से अगर एक को हटा दिया जाए, जो फास्फेट समूह है, फास्फेट ग्रुप है, इसको अगर हटा दें हम तो उसे क्या कहेंगे? न्यूक्लियोसाइड कहेंगे, साइड। और यदि तीनों होंगे तो न्यूक्लियोटाइड कहेंगे, यानी साइड की जगह पर टाइड हो जाएगा। और अगर फास्फेट हटा देंगे तो साइड कहेंगे। चलिए अब देखते हैं कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला कैसे बनेगी। तो डीऑक्सीराइबोज शर्करा अणु के पांचवें स्थान का कार्बन परमाणु फास्फोरिक अम्ल के एक अणु से पांच फास्फोएस्टर बंध द्वारा जुड़कर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड बनाता है। और चार तरह के नाइट्रोजनी क्षारकों के आधार पर डीऑक्सीराइबोटाइड्स भी चार प्रकार के होते हैं और ये चारों प्रकार के न्यूक्लियोटाइड जुड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला अथवा चेन का निर्माण करते हैं। प्रत्येक श्रृंखला या चेन में एक न्यूक्लियोटाइड के डीऑक्सीराइबोज शर्करा में पांचवें स्थान के कार्बन से जुड़ा फास्फेट समूह, पांचवें स्थान के कार्बन से जुड़ा फास्फेट समूह दूसरे न्यूक्लियोटाइड के डीऑक्सीराइबोज शर्करा में तीसरे स्थान के कार्बन से फास्फोएस्टर बंध द्वारा जुड़ा होता है। इसीलिए पांचवें से तीसरे तक को फास्फोडाइस्टर बंध कहा जाता है। तो ये है पूरा शुगर का Structure जो आप देख रहे हैं, ये पूरा शुगर का Structure है या पेंटोज शर्करा है। इसमें नंबरिंग को देखा जाए तो एक, दो, तीन, चार और पांच, तो इस पांचवें स्थान से फास्फेट समूह जुड़ा हुआ है। अब अगर दूसरे न्यूक्लियोटाइड की शर्करा को देखें या दूसरे Structure को देखें शर्करा वाले को, तो इसमें फास्फेट समूह तीसरे स्थान के कार्बन से जुड़ा हुआ है। फास्फेट समूह कहां से जुड़ा है? तीसरे स्थान के कार्बन से जुड़ा हुआ है। और यह किस बंध से जुड़ा है? तो फास्फोडाइस्टर बंध द्वारा जुड़ा हुआ है, फास्फोडाइस्टर बंध से। इसीलिए यहां से यहां तक, यहां से लेकर के यहां तक पूरा फास्फोडाइस्टर बंध कहलाता है, अथवा तीसरे स्थान से पांचवें कार्बन के बीच फास्फेट समूह को मिलाकर फास्फोडाइस्टर बॉन्ड कहते हैं, फास्फोडाइस्टर बॉन्ड। अतः पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में दो न्यूक्लियोटाइड्स के शर्करा अणु फास्फेट अणु द्वारा परस्पर जुड़े होते हैं। कहने का मतलब यह है पॉलीन्यूक्लियोटाइड जो श्रृंखला है इसमें दो न्यूक्लियोटाइड्स के शर्करा अणु फास्फेट अणु द्वारा परस्पर जुड़े हुए हैं।
इस प्रकार शर्करा फास्फेट शर्करा के संयोग से एक दंड सदृश संरचना बन जाती है, डंडे जैसी रचना बन जाती है। यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला की रीढ़ बनाती है, यानी जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है उसकी बैकबोन का निर्माण करती है। नाइट्रोजनस क्षारक इस दंड को बनाने में भाग नहीं लेते हैं। जो नाइट्रोजनस क्षारक हैं इस दंड को बनाने में भाग नहीं लेते हैं। ये शर्करा अणुओं के प्रथम कार्बन से जुड़े होते हैं। जैसा कि आपको Structure में दिख रहा है, ये C1 से जुड़े हुए हैं, जो फर्स्ट प्लेस है, पहला स्थान है, वहां से देखिए जो नाइट्रोजन क्षारक हैं, चाहे वो थायमीन हो चाहे ग्वानिन हो, पहले में देखिए थायमीन से जुड़ा हुआ है और फिर इधर ग्वानिन से जुड़ा हुआ है, तो उससे जुड़े होते हैं। और पार्श्व ग्रुप के या पार्श्व समूह के रूप में इस दंड में समकोण बनाते हैं और पार्श्व यानी बगल से समकोण का निर्माण करते हैं। इस दंड में देख लीजिए समकोण जैसा बना हुआ है। फास्फेट अणुओं के कारण पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं अम्लीय होती हैं। अब चूंकि इसमें फास्फेट अणु पाए जाते हैं, इसीलिए जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं होती हैं ये अम्लीय होती हैं।
ये तो हुई रासायनिक संरचना। चलिए अब DNA का वाटसन एवं क्रिक मॉडल अच्छे से समझा देते हैं, अथवा इसे DNA अणु की द्विकुंडली संरचना भी कहा जाता है।
जेम्स वाटसन, फ्रांसिस क्रिक और विल्किंसन ने सन उन्नीस सौ तिरपन में DNA अणु की संरचना का त्रिविम मॉडल प्रस्तुत किया। अर्थात इन वैज्ञानिकों ने DNA का थ्री डायमेंशनल मॉडल प्रेजेंट किया। DNA अणु की ऐसी संरचना देने पर इन्हें उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो वाटसन और क्रिक द्वारा प्रस्तुत DNA की द्विकुंडली संरचना में क्या-क्या था, आइए चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। तो DNA अणु दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं अथवा चेन का बना होता है। जो DNA अणु है ये दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं अथवा चेन का बना होता है। तो एक चेन ये वाली हो गई और एक ये वाली हो गई चेन, दो चेन हो गई और दोनों मिलकर के एक DNA अणु का निर्माण करती हैं। और ये कैसी श्रृंखलाएं हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं हैं। इसको देखा जाए तो ये एक न्यूक्लियोटाइड है, यदि इसको देखा जाएगा तो ये एक न्यूक्लियोटाइड है, फिर दूसरा, तीसरा, ऐसे ही कई जुड़े होते हैं इसमें, सभी मिलकर एक चेन बनाते हैं या एक श्रृंखला का निर्माण करते हैं। चलिए पहले एक न्यूक्लियोटाइड को ठीक से समझ लेते हैं कि इस एक न्यूक्लियोटाइड में क्या-क्या होता है। यदि इस एक न्यूक्लियोटाइड को देखा जाए तो इसमें नाइट्रोजनस क्षारक का अणु डीऑक्सीराइबोज से अंदर की तरफ सी वन कार्बन से जुड़ा है। यदि इसमें हम नंबरिंग करें तो एक, दो, तीन, चार और पांच। तो ये जो सी वन है इससे नाइट्रोजनस बेस थायमीन जुड़ा हुआ है। अब इसी में बाहर की ओर देखा जाए तो सी फाइव कार्बन से फास्फेट अणु जुड़ा हुआ है। ये जो सी फाइव है इससे फास्फेट अणु जुड़ा हुआ है। तो ये एक न्यूक्लियोटाइड हो गया है, ये पूरा एक न्यूक्लियोटाइड है। इसमें क्या-क्या जुड़ा है मैंने बता दिया है। ऐसे ही कई न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़कर एक श्रृंखला अथवा चेन बना लेते हैं। कई सारे जुड़े हुए हैं तो एक श्रृंखला बन गई है, एक चेन जैसी बन गई है। लेकिन ये एक दूसरे से कैसे जुड़े होते हैं? तो ये फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा, मतलब एक चेन के सभी न्यूक्लियोटाइड के शर्करा अणु फास्फेट अणुओं द्वारा परस्पर जुड़े होते हैं। और किस चीज से जुड़े होते हैं? तो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं या फास्फोडाइस्टर बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। तो ये पांचवा कार्बन है और ये तीसरा कार्बन है, अर्थात ये फास्फेट एक तरफ थर्ड कार्बन से और दूसरी तरफ दूसरे न्यूक्लियोटाइड के फिफ्थ कार्बन से जुड़े हुए हैं। ये कैसे जुड़ते हैं? यदि और अधिक जानकारी चाहते हैं तो मैंने पिछले वीडियो में DNA की रासायनिक संरचना में अच्छे से समझाया है, आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं, अच्छे से समझ में आपको आ जाएगा। अब इधर वाली श्रृंखला अथवा चेन तो आप समझ गए, यानी एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन को मैंने बताया जो आपको समझ में आ गई होगी कि इसमें क्या-क्या है, कैसे कैसे है। चूंकि DNA अणु दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है, इसीलिए आप दूसरी को समझ लेते हैं। तो ये जो पहली चेन है इसकी शुरुआत फाइव प्राइम एंड और नीचे वाला हिस्सा थ्री प्राइम एंड है, यानी पांच डैश एंड से शुरुआत है और थ्री डैश एंड तक है। अब दूसरी चेन अगर देखा जाए तो दूसरी वाले में थ्री डैश एंड से शुरुआत है, यानी थ्री प्राइम से शुरुआत है और फाइव डैश एंड पर लास्ट है, यानी दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल हैं। एंटी पैरेलल यानी बिल्कुल विपरीत हैं। तो एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन दूसरे के बिल्कुल उल्टा है कह लीजिए। इसमें एक न्यूक्लियोटाइड में बाहर की ओर फास्फेट अणु जुड़ा हुआ है। इसमें से अगर देखा जाए तो इसमें जो न्यूक्लियोटाइड है इसमें बाहर की ओर फास्फेट अणु जुड़ा है। कैसे जुड़ा है? तो फास्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा जुड़ा है, जैसे उसमें जुड़ता था। लेकिन इसमें अंदर की तरफ बड़े ध्यान से आपको लिखना है, ध्यान देकर के लिखना है, क्योंकि नाइट्रोजनस बेस के बारे में चारगैफ ने बताया कि कैसे जुड़ेंगे ये।
यदि आप लोग चारगैफ का नियम नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं उसे देखकर। तो फिर भी जल्दी से हम बता देते हैं कि चारगैफ ने बताया था कि किसी भी DNA में प्यूरीन की मात्रा पिरिमिडीन के बराबर होती है। कोई भी DNA हो उसमें प्यूरीन की मात्रा पिरिमिडीन्स के बराबर होती है और एडिनिन की मात्रा थाइमिन के बराबर तथा साइटोसिन ग्वानिन के बराबर होता है। अब इसमें जो एडिनिन है वो थाइमिन के डबल हाइड्रोजन बांड से जुड़ेगा, यानी डबल हाइड्रोजन बांड से कौन जुड़ेगा? एडेनिन थाइमिन से, और ग्वानिन तथा साइटोसिन ट्रिपल हाइड्रोजन बांड से जुड़ेगा। जो ग्वानिन है और साइटोसिन है यानी जी और सी ट्रिपल हाइड्रोजन बांड से जुड़ेंगे। मतलब ए हमेशा डबल बांड से, क्योंकि दो पोजीशन इसमें होती हैं जहां पर हाइड्रोजन बांड जुड़ सकता है, इसीलिए डबल बांड यहां लिखा जाता है। जबकि जी हमेशा ट्रिपल बांड सी से जुड़ेगा, क्योंकि इसमें तीन पोजीशन ऐसी होती हैं जहां हाइड्रोजन बांड बन सकते हैं, इसीलिए ट्रिपल बांड लिखा जाता है। अब यहाँ हाइड्रोजन बांड क्यों? क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की पावर होती है, तो इन्हीं हाइड्रोजन बांड की वजह से ये घुमावदार बन जाता है। जो दोनों श्रृंखलाएं हैं, दोनों चेन हैं, इन्हीं हाइड्रोजन बांड के कारण घुमावदार बन जाती हैं, इसीलिए इसे त्रिविम संरचना बोला जाता है। अब ये घुमावदार होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देती हैं, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। जब घुमावदार हो गई हैं तो इस तरह से दिखाई देंगी। और इस संरचना को भी अच्छे से समझा देते हैं, क्योंकि एग्जाम्स में यही संरचना अधिकतर पूछी जाती है। तो चलिए इसे पॉइंट वाइज समझ लेते हैं कि कैसे लिखेंगे परीक्षा में। तो पहला पॉइंट है, मैंने अभी पहले आप लोगों को बताया था कि DNA अणु दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं अथवा चेन का बना होता है, जो एक अक्ष के चारों ओर सर्पिलाकार क्रम में क्लॉकवाइज कुंडलित रहती हैं। इस तरह से DNA अणु में दो हेलिक्स होते हैं। चित्र में देखिए, इस पूरे DNA अणु में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन हैं, एक ये वाली और दूसरी ये वाली है, एक चेन ये वाली है और दूसरी ये वाली है। और ये है इसका अक्ष, इसे अक्ष कहा जाता है। इसके चारों ओर स्प्रिंग की तरह ऐंठ कर कुंडलिनी बनाता है ये। अब आते हैं दूसरे पर, तो दोनों विपरीत दिशा में कुंडलित होती हैं। जो दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं हैं ये दोनों विपरीत दिशा में कुंडलित होती हैं, अर्थात इन दोनों श्रृंखलाओं के शर्करा फास्फेट दंडों की ध्रुवात्मक दिशाएं प्रतिमुख होती हैं या आमने सामने होती हैं या पोलराइटीज अपोजिट होती हैं।
तो कहने का मतलब ये है, एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला में शर्करा या शुगर के कार्बन पांच डैश से तीन डैश दिशा में है, जबकि दूसरी के तीन डैश से पांच डैश दिशा में है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये देखिए पांच डैश से तीन डैश तक है और यहाँ तीन डैश से पांच डैश तक है। अर्थ यह हुआ कि इस चेन की दिशा दूसरी वाली के विपरीत होती है। कुल मिलाकर इस पॉइंट का कहने का मतलब ये हुआ। अब आते हैं अगले पॉइंट पर। तो प्रत्येक कुंडलिनी में या हेलिक्स में, चाहे कुंडलिनी कहें आप चाहे हेलिक्स कह दें, तो हेलिक्स में अनेक न्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाबद्ध होते हैं। अर्थात इस चेन में देखिए तो ये एक न्यूक्लियोटाइड है, फिर ये दूसरा, फिर ये तीसरा, इस प्रकार से कई सारे जुड़े होते हैं। इसीलिए कहा गया है कि हर एक कुंडलिनी में कई न्यूक्लियोटाइड जुड़े होते हैं या श्रृंखलाबद्ध होते हैं। फिर अगला पॉइंट है, प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजनस क्षारक डीऑक्सीराइबोज नामक पेंटोज शर्करा तथा फास्फोरिक अम्ल का एक अणु होता है। अब देखिए, ये है एक न्यूक्लियोटाइड, इसमें ये टी यानी थायमिन है, नाइट्रोजनस क्षारक, और ये डीऑक्सीराइबोज शुगर है तथा ये फास्फोरिक अम्ल का अणु है। इसमें नाइट्रोजनस क्षारक का अणु डीऑक्सीराइबोज से अंदर की ओर पहले कार्बन से यानी सी वन कार्बन से तथा फास्फेट अणु बाहर की ओर पांचवें कार्बन से यानी सी फाइव कार्बन से जुड़ा है। तो नाइट्रोजनस क्षारक प्यूरीन और पिरामिडिन होते हैं। जो नाइट्रोजनस क्षारक हैं ये क्या होते हैं? प्यूरीन और पिरामिडिन होते हैं। प्यूरीन में एडेनिन, ग्वानिन अर्थात ए और जी आता है। पिरामिडिन में क्षारक में कौन कौन से? थायमिन और साइटोसिन यानी टी और सी आते हैं। तो पहले कार्बन से नाइट्रोजनस क्षारक जुड़ा हुआ है और पांचवें कार्बन से फास्फेट अणु जुड़ा हुआ है। ये चीज आप लोग ध्यान रखेंगे। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर। प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड के शर्करा अणु फास्फेट अणुओं द्वारा परस्पर जुड़े रहते हैं। हर एक न्यूक्लियोटाइड जो है, इसके जो शर्करा अणु है ये फास्फेट अणुओं के द्वारा आपस में जुड़े हुए हैं, अर्थात प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड फास्फोडाइस्टर बांड के द्वारा जुड़ा होता है। मतलब एक न्यूक्लियोटाइड का पांचवा कार्बन और दूसरे न्यूक्लियोटाइड का तीसरा कार्बन फास्फोडाइस्टर बांड के द्वारा जुड़ा रहता है, जिससे एक चेन सी बन जाती है। जब आपस में जुड़े रहते हैं तो एक चेन सी बन जाती है। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर। दोनों कुंडलिनियों के न्यूक्लियोटाइड भी एक दूसरे से जुड़े होते हैं। तो दोनों हेलिक्स जो हैं, दुर्बल हाइड्रोजन बांड के द्वारा जुड़े रहते हैं। इसीलिए कहा गया है दोनों कुंडलिनियों के न्यूक्लियोटाइड भी एक दूसरे से जुड़े होते हैं। और किससे जुड़े होते हैं? तो दुर्बल हाइड्रोजन बांड के द्वारा जुड़े होते हैं। फिर अगला पॉइंट है, DNA की दोनों न्यूक्लियोटाइड चेन में प्यूरीन तथा पिरिमिडीन की मात्रा बराबर होती है। ये जो दोनों चेन हैं इनमें प्यूरीन और पिरिमिडीन की मात्रा बराबर होती है, क्योंकि एक श्रृंखला या चेन के प्यूरीन दूसरी श्रृंखला के पिरिमिडीन से जुड़े होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, एक श्रृंखला या चेन में एडिनिन है, एडिनिन यानी ए, तो दूसरी श्रृंखला अथवा चेन में थायमीन है, थायमीन यानी टी। इसी तरह से एक चेन में साइटोसिन है यानी सी है, तो दूसरी श्रृंखला का संबंध इस साइटोसिन के ग्वानिन से है यानी जी से है। तो एक दूसरे से आपस में ये जुड़े होते हैं, परस्पर जुड़े होते हैं। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर, एडिनिन और थायमीन के बीच दो हाइड्रोजन बांड हैं तथा साइटोसिन व ग्वानिन के बीच तीन हाइड्रोजन बांड हैं, यानी ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बांड हैं, ए और टी दो हाइड्रोजन बांड के द्वारा जुड़ा हुआ है, जबकि सी और जी तीन हाइड्रोजन बांड के द्वारा जुड़ा हुआ है, या इसके बीच में तीन हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं। तो ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बांड और सी तथा जी के बीच में तीन हाइड्रोजन बांड क्यों होते हैं, अभी मैंने आप लोगों को पहले बताया ही था। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर, DNA अणु की दोनों चेन्स या श्रृंखलाओं के बीच 20 अंगस्ट्राम की दूरी होती है, अर्थात दोनों कुंडलिनियों को जोड़कर मोटाई कितनी होगी, 20 अंगस्ट्राम होती है। फिर अगला पॉइंट है, हेलिक्स का एक चक्कर 34 अंगस्ट्राम के अंतर पर पूरा होता है। जो हेलिक्स का पूरा एक चक्कर है वो 34 अंगस्ट्राम के अंतर पर पूरा होता है, इसीलिए हर चक्कर में 10 न्यूक्लियोटाइड जुड़े होते हैं, यानी इसके हर एक चक्कर में 10 न्यूक्लियोटाइड जुड़े रहते हैं। फिर अगला है, कुंडलिनी की पूरी लंबाई में दीर्घ खांचे अथवा मेजर ग्रुप्स तथा लघु खांचे अथवा माइनर ग्रुप्स होती हैं। तो ये वाली दीर्घ खांच है अथवा गहरी खांच इसी को कहते हैं अथवा मेजर ग्रुप्स है, और ये वाली जो है ये लघु खांच है अथवा कम गहरी खांच होती है या बहुत कम गहरी होती है अथवा इसे माइनर ग्रुप्स कहा जाता है। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर, डबल हेलिक्स की आकृति ऐठी हुई सर्पिल सीढ़ी जैसी होती है। ऐठी हुई क्यों होती है? क्योंकि हाइड्रोजन बांड के कारण ऐठ जाती है। तो डबल हेलिक्स जो है इसकी आकृति कैसी है? ऐठी हुई सर्पिलाकार होती है, सर्पिलाकार सीढ़ी जैसी रहती है। फिर अगला पॉइंट है, DNA में शर्करा और फास्फेट अणु समान अनुपात में पाए जाते हैं। जो DNA है इसमें शर्करा और फास्फेट के अणु समान अनुपात में होते हैं।
चलिए अब DNA अणु की पैकेजिंग को समझा देते हैं, जिसके अंतर्गत हम न्यूक्लियोसोम की संरचना को समझाएंगे, जिस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
ये बात सन 1960 के दशक की है। 1960 के दशक में मारिस विल्किंस ने एक्सरे विवर्तन द्वारा देखा था। और ये जो एडा तथा ऑलिन्स थे, इन लोगों ने सन 1974 में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में देखा था और पता लगाया कि एक क्रोमेटिन तंतु को खींचा जाए, यदि कोई क्रोमेटिन तंतु उसको खींचा जाए तो मणिकाबद्ध लड़ी जैसा दिखाई देता है, यानी जैसे माला होती है मोतियों की, बिल्कुल वैसा ही दिखाई देता है। अब एडा और ऑलिन्स ने कहा कि क्रोमेटिन तंतु को चाहे आप खींचकर उसको चेक करिए अथवा नमक के तन घोल में रखकर उसको चेक करिए। जब चेक करेंगे तो वो मणिकाबद्ध लड़ी जैसा दिखाई देता है या मणिकाकार संरचना दिखाई देते हैं। इसके बाद ओडेट ने बताया कि ये न्यूक्लियोसोम है, यानी इसका नाम क्या कहता है इन्होंने कि न्यूक्लियोसोम है। और इसके बाद कार्नबर्ग तथा थॉमस ने न्यूक्लियोसोम परिकल्पना प्रस्तुत की। इस परिकल्पना के अनुसार यानी इन्होंने क्या बताया था उसमें कि न्यूक्लियोप्रोटीन्स तंतु मोतियों की माला के समान होते हैं। जो न्यूक्लियोप्रोटीन तंतु होते हैं वो कैसे मोतियों की माला के समान होते हैं, जिसमें न्यूक्लियोसोम लिंकर DNA द्वारा जुड़े होते हैं और उसमें जो न्यूक्लियोसोम लिंकर होते हैं वो DNA अणुओं के द्वारा जुड़े होते हैं। चलिए अब न्यूक्लियोसोम की संरचना जल्दी से समझ लेते हैं। तो प्रत्येक न्यूक्लियोसोम का व्यास लगभग 110 अंगस्ट्राम अथवा 11 एनएम अथवा नैनोमीटर होता है। जो प्रत्येक न्यूक्लियोसोम होता है उसका व्यास कितना होता है? 110 अंगस्ट्राम अथवा इसी को 11 नैनोमीटर भी आप कह सकते हैं, एनएम कह सकते हैं। प्रत्येक न्यूक्लियोसोम में क्षारीय प्रोटीन्स का बना प्रोटीन क्रोड कण अथवा कोर पार्टिकल्स होता है। क्षारीय प्रोटीन्स का बना होता है प्रोटीन क्रोड कण कहलाता है, या अंग्रेजी में कोर पार्टिकल्स कहते हैं, जिस पर DNA लिपटा होता है। इसी पर DNA लिपटा होता है, अर्थात DNA अणु हिस्टोन प्रोटीन के बने छोटे छोटे पिंडों पर लिपटा होता है। इन कणों को क्रोड कण अथवा कोर पार्टिकल्स कहते हैं। क्या कहा जाता है? क्रोड कण बोला जाता है, या अंग्रेजी में कोर पार्टिकल्स कहते हैं। ये जो कण हैं इनमें हिस्टोन प्रोटीन के आठ अणु होते हैं, चार ऊपर और चार ठीक इसी के नीचे होते हैं। अब चूंकि आठ क्रोड कण होते हैं इसीलिए इसे अष्टगामी अथवा अंग्रेजी में ऑक्टोमर बोला जाता है, ऑक्टोमर। इसमें दो डाइमर होते हैं, दो डाइमर और एक टेट्रामर होता है, टेट्रामर। टेट्रामर में एच थ्री व एच फोर प्रोटीन के दो दो अणु होते हैं। जो टेट्रामर है इसमें एच थ्री और एच फोर प्रोटीन के दो दो अणु पाए जाते हैं, जो क्रोड कण का मध्य भाग बनाते हैं, बीच का भाग बनाते हैं। और इसके दोनों तरफ एक एक डाइमर होता है, इसी के दोनों ओर एक एक डाइमर है। प्रत्येक डाइमर में एच टू ए तथा एच टू बी
का एक एक अणु होता है। जो प्रत्येक डायमर है, दोनों डायमरों में H2A और H2B का एक एक अणु पाया जाता है। अब DNA जो हेलिक्स है, प्रत्येक न्यूक्लियोसोम कण के चारों ओर DNA हेलिक्स लिपटा होता है। जो न्यूक्लियोसोम है, इसके चारों ओर DNA हेलिक्स लिपटा हुआ है। यह लगभग 200 न्यूक्लियोटाइड का बना होता है। ये जो DNA हेलिक्स लिपटा है कितने न्यूक्लियोटाइड का बना है? 200 न्यूक्लियोटाइड का बना होता है। इसके लगभग 160 न्यूक्लियोटाइड हिस्टोन क्रोड के चारों ओर दो चक्र या कुंडल बनाते हैं। जो 160 न्यूक्लियोटाइड हैं वो हिस्टोन क्रोड के चारों तरफ दो चक्र बनाते हैं या दो कुंडल बनाते हैं, चाहे आप चक्र कहें चाहे कुंडल कह दें। शेष न्यूक्लियोटाइड जो बचे हुए हैं लिंकर DNA बनाते हैं। लिंकर यानी जोड़ने वाला, लिंकर DNA दो निकटवर्ती न्यूक्लियोसोम को जोड़ता है, यानी जो लिंकर DNA होता है ये दो निकटवर्ती यानी पास वाले न्यूक्लियोसोम को जोड़ने का कार्य करता है और इसमें अधिकतम 80 न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं। अब चलिए आप लोगों को डीएनए पैकेजिंग के विभिन्न स्तरों को समझा देते हैं। तो पहला स्तर है, प्रथम चरण है पराकुंडलन का, चाहे आप पराकुंडलन कहें चाहे पैकेजिंग कहें। तो प्राथमिक पैकेजिंग के अंतर्गत 11 एनएम वाले प्रोटीन क्रोड कण, जो 11 नैनोमीटर वाले प्रोटीन क्रोड कण हैं, कोर पार्टिकल्स हैं, इनके चारों ओर 20 अंगस्ट्राम या 2 एनएम वाले DNA अणु के लिपटने को प्राथमिक पैकेजिंग कहा जाता है। 11 एनएम वाले प्रोटीन क्रोड कण के चारों ओर 20 अंगस्ट्राम वाले DNA के लिपटने को प्राथमिक पैकेजिंग बोलते हैं। और इसमें होता क्या है, इससे DNA की लंबाई एक बटे सात रह जाती है, या कह लीजिए कि सात गुना संघनित हो जाता है। अब आते हैं द्वितीय चरण या न्यूक्लियोसोम पैकेजिंग के अंतर्गत, यानी पराकुंडलन का द्वितीय चरण जान लेते हैं। तो द्वितीय चरण में न्यूक्लियोसोम तंतु रस्सी की भांति ऐंठ कर इस प्रकार कुंडलित हो जाता है कि यह एक 30 एनएम मोटे खोखले तंतु का रूप ले लेता है। जो द्वितीय चरण है इसमें क्या होता है, जो न्यूक्लियोसोम है ये रस्सी की तरह ऐंठ जाता है, ऐंठ ऐंठ कर कुंडलित हो जाता है, घूम जाता है एकदम, और यह 30 एनएम मोटे खोखले तंतु का रूप ले लेता है, जिसे परिनलिका या सोलेनाइड संरचना कहा जाता है, सोलेनाइड Structure कहा जाता है। सोलेनाइड के प्रत्येक कुंडल में छह न्यूक्लियोसोम होते हैं। इसमें कितने न्यूक्लियोसोम हैं? एक कुंडल में छह और दूसरे में छह, तो इस प्रकार से प्रत्येक कुंडल में छह न्यूक्लियोसोम होते हैं। इस कुंडलन में न्यूक्लियोसोम तंतु का लगभग छह गुना संघनन होता है, छह गुना संघनित हो जाता है, यानी छह गुना फोल्ड हो जाता है, अर्थात मूल DNA अणु का 40 गुना संघनन हो जाता है, 40 गुना संघनित होता है इसमें। अब आते हैं तीसरे स्टेप पर। तो DNA अणु के पराकुंडलन अथवा पैकेजिंग के तीसरे चरण में 30 एनएम सोलेनाइड तंतु अनेक लंबे छल्लों में वलित हो जाते हैं, जो लूप्स होते हैं वो फोल्डेड हो जाते हैं। तंतुवत गैर हिस्टोन प्रोटीन्स की बनी एक मोटी कुंडलित दंड इन छल्लों को सहारा देने वाली मचान का काम करती है। यानी जो तंतुवत गैर हिस्टोन प्रोटीन्स है, इसकी बनी एक मोटी कुंडलित दंड है, इन छल्लों को सहारा देने का काम करती है, मचान का काम करती है, स्कैफोल्ड होती है। इस प्रकार से ये छल्ले मचान के चारों ओर त्रिज्याओं में फैले रहते हैं। जो छल्ले होते हैं मचान के चारों तरफ त्रिज्याओं में फैल जाते हैं। प्रत्येक छल्ला मचान पर एक बिंदु से प्रारंभ होकर वापस इसी पर मचान के संपर्क में आ जाता है। हर एक छल्ला क्या होता है, मचान के एक बिंदु से शुरू होता है और फिर वापस आकर के उसी बिंदु के संपर्क में आ जाता है। इस प्रकार बनी संरचना बोतल साफ करने के एक कुंडलित ब्रश सदृश दिखाई देती है। जैसे बोतल को साफ करने वाला ब्रश होता है, बिल्कुल उसी तरह से ये संरचना दिखाई दे रही है, जैसा कि आप चित्र में देख भी रहे हैं। इसका व्यास 300 एनएम होता है। अगर व्यास की बात की जाए इसकी तो 300 नैनोमीटर होता है। इसके बनने से DNA अणु का लगभग 1000 गुना संघनन हो जाता है, यानी 1000 गुना फोल्ड हो जाता है। वो जो DNA अणु होता है जब इस तरह से बन जाती है संरचना तो 1000 गुना फोल्डेड हो जाता है, संघनित हो जाता है। प्रारंभ में कुंडलित मचान काफी फैली फैली होती है। जो शुरुआत होती है तो जो मचान कुंडलित होती है ये काफी फैली फैली से दिखाई देती है, परंतु अंत में इसके कुंडल बहुत संघनित हो जाते हैं और धीरे धीरे करके इसके कुंडल और अधिक संघनित हो जाते हैं और पूरी मचान ही कुंडलित होकर एक मोटी छड़ का रूप ले लेती है। इस तरह से जो पूरी मचान होती है वो कुंडलित होकर के एक छड़ जैसी दिखाई देने लगती है, जिसका व्यास लगभग में 700 एनएम हो जाता है, यानी 700 नैनोमीटर हो जाता है। यह छड़ ही विभाजित होती हुई कोशिका में द्विगुणित गुणसूत्र या क्रोमेटिड्स होती है। यही छड़ क्या होती है, विभाजित होती हुई, छोटी होती हुई कोशिका के अंदर डिप्लॉइड क्रोमोसोम या द्विगुणित गुणसूत्र का क्रोमेटिड्स बन जाती है, या इसे ही क्रोमेटिड्स कहा जाता है। अतः स्पष्ट है कि द्विगुणित गुणसूत्र लगभग 1400 एनएम मोटा होता है। इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि जो द्विगुणित गुणसूत्र होता है वो लगभग में 1400 नैनोमीटर मोटा होता है और इसके प्रत्येक क्रोमेटिड में DNA अणु का संघनन 5000 से 10000 गुना होता है। इस तरह से केंद्रक में DNA अणु पैकेजिंग हो जाता है।
चलिए अब DNA के कार्यों को समझा देते हैं।
DNA आनुवंशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में वंशागत करता है। बता दें कि DNA आनुवंशिक पदार्थ है या Heredity Material होता है। DNA का पूरा नाम
डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है और इसका कार्य है आनुवांशिक गुणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, मतलब माता पिता से उनकी संतानों में ले जाना, और संतानों के ऐसे लक्षण जो उनके माता पिता से मिलते जुलते हैं, आनुवांशिक लक्षण या आनुवांशिक गुण कहलाते हैं। तो कुल मिलाकर के पहला कार्य हुआ कि DNA आनुवांशिक गुणों को माता पिता से उनकी संतानों में ले जाता है। फिर अगला कार्य है DNA एंजाइमों के निर्माण को नियंत्रित करता है। बता दें कि एंजाइम एक तरीके के प्रोटीन होते हैं जो कोशिकाओं के अंदर उत्प्रेरक का कार्य करते हैं। उत्प्रेरक का मतलब होता है किसी अपक्रिया की गति को बढ़ाने वाला। एंजाइम शब्द का प्रयोग सबसे पहले कुहने ने किया था। जो एंजाइम शब्द है इसका प्रयोग सबसे पहले कुहने ने किया। एंजाइम को हिंदी में विकर कहते हैं, विकर। तो ये जो एंजाइम होते हैं, ये जो विकर होते हैं, ये जीवन की सभी उपापचय क्रियाओं का नियमन करते हैं। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है DNA क्रोमेटिन जाल का अधिकांश भाग बनाते हैं। तो DNA क्रोमेटिन जाल का अधिकांश भाग बनाते हैं। तो हम सभी लोग जानते हैं कि जो क्रोमेटिन जाल होता है, ये जो कोशिका होती है, कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है। मतलब जो सेल होता है उसके अंदर जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में एक धागे नुमा संरचनाएं फैली रहती हैं जिसे क्रोमेटिन जाल या क्रोमेटिन तंतु बोला जाता है। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है DNA द्वारा ही जीवों में उत्परिवर्तन होते हैं। उत्परिवर्तन का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया है कि जब किसी जीन के DNA में कोई स्थायी परिवर्तन होते हैं तो उसे ही उत्परिवर्तन कहा जाता है या म्यूटेशन अंग्रेजी में बोला जाता है। उत्परिवर्तन शब्द जो है इसका नाम सबसे पहले हुंगो डिब्रीज ने दिया था, हुंगो डिब्रीज। और उत्परिवर्तन पर फुल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख भी सकते हैं। तो इस प्रकार से DNA से ही जीवों में उत्परिवर्तन होते हैं, क्योंकि जीन न्यूक्लिक अम्ल के बने होते हैं और न्यूक्लिक अम्ल DNA होता है। RNA भी न्यूक्लिक अम्ल है, लेकिन यह केवल कुछ पादप वायरसों में ही पाया जाता है, बाकी सभी जीवों में DNA ही आनुवंशिक पदार्थ पाया जाता है। फिर आते हैं अगले कार्य पर। अगला कार्य है DNA प्रोटीन संश्लेषण की सूचना एमआरएनए द्वारा राइबोसोम को भेजता है। एमआरएनए यानी मैसेंजर RNA के द्वारा राइबोसोम को भेजता है, और क्या भेजता है? तो प्रोटीन संश्लेषण की सूचना को। राइबोसोम में स्थित आरआरएनए प्रोटीन निर्माण के स्थल की भूमिका अदा करता है। जो राइबोसोम में आरआरएनए होता है, राइबोसोमल RNA जो होता है, वो प्रोटीन निर्माण के स्थल की भूमिका अदा करता है। और कोशिका द्रव्य में उपस्थित टीआरएनए यानी ट्रांसफर RNA एमिनो अम्लों को श्रृंखलाबद्ध करके राइबोसोम पर एकत्रित करता है और प्रोटीन को बनाता है। तो एमआरएनए आरआरएनए और टीआरएनए ये RNA के प्रकार हैं। मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं RNA पर। फुल उसमें मैंने sanrachna भी समझाया हुआ है और RNA के प्रकार के बारे में भी बताया हुआ है।
चलिए अब दूसरे न्यूक्लिक अम्ल RNA को चित्र से समझा देते हैं।
तो RNA का संश्लेषण केंद्रक में होता है, जो केंद्रक होता है उसमें केंद्रिका होती है, वहां पर RNA का संश्लेषण होता है। मतलब जो कोशिका या सेल का केंद्रक या न्यूक्लियस होता है उसमें RNA बनता है और अधिकांश RNA कोशिका द्रव्य में स्वतंत्र रूप से पाए जाते हैं और बहुत से RNA ऐसे होते हैं जो कोशिका द्रव्य में स्वतंत्र रूप से पड़े रहते हैं। कोशिका या सेल में RNA की मात्रा स्थायी नहीं होती है। जो RNA है ये कोशिका या सेल में इसकी मात्रा स्थायी नहीं होती है। तो कोई भी कोशिका हो उसमें DNA या डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड की मात्रा तो स्थायी होती है, लेकिन RNA की मात्रा या राइबोन्यूक्लिक एसिड की मात्रा स्थायी नहीं होती है। अब ऐसा क्यों होता है? तो RNA अणुओं की हजारों प्रतिलिपियां हर समय बनती रहती हैं। जो इसकी हजारों कॉपी हैं वो हर समय बनती रहती हैं, तो हजारों के हजारों ये हर पल बनते ही रहते हैं। अब जब बनते रहते हैं तो स्थायी नहीं होंगे। चलिए अब RNA अणुओं का संगठन समझ लेते हैं, अर्थात कंपोजिशन ऑफ RNA मॉलिक्यूल के बारे में जान लेते हैं, या इसी को दूसरे नाम से पूछा जा सकता है कि राइबोन्यूक्लिक अम्ल का संयोजन क्या है। तो DNA के समान RNA के अणु भी चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड मोनोमर्स के बने बहुलक या पॉलीमर होते हैं। जिस प्रकार से DNA में चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड थे, उसी प्रकार से RNA में भी चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड के बने पॉलीमर या बहुलक होते हैं। अर्थात RNA के अणु भी DNA अणुओं की तरह ही चार तरह के न्यूक्लियोटाइड मोनोमर की बनी पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन के रूप में होते हैं। DNA के बारे में टोटल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, यदि आप लोग देखना चाहते हैं तो जाकर के देख सकते हैं। DNA की संरचना में जैसे मैंने दिखाया था कि DNA में चार तरह के न्यूक्लियोटाइड से मिलकर DNA बना होता है, उसी तरह से बिल्कुल यहाँ भी जो RNA होता है इसमें भी चार तरीके के न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं। और RNA के न्यूक्लियोटाइड अणुओं को कहा क्या जाता है? राइबोन्यूक्लियोटाइड्स कहा जाता है। जो RNA के न्यूक्लियोटाइड होते हैं अणु, इनको राइबोन्यूक्लियोटाइड्स कहते हैं। RNA अणुओं में राइबोन्यूक्लियोटाइड्स की संख्या सामान्य रूप से 70 से लेकर 12,000 तक होती है। जो RNA अणु हैं इसमें राइबोन्यूक्लियोटाइड की संख्या जो होती है वो सामान्य रूप से 70 से लेकर के 12,000 तक होती है। RNA की कुछ प्रमुख विशेषताएं चलिए जान लेते हैं हम। तो पहली विशेषता है RNA अणु एक सूत्रीय होता है, सिंगल स्टैंडर्ड होता है। एक सूत्रीय यानी सिंगल स्टैंडर्ड होता है, तीन प्राइम पांच होती है, यानी तीन डैश से लेकर के पांच डैश तक होती है।
जिसकी श्रृंखला
फिर अगला है RNA के मोनोमर राइबोन्यूक्लियोटाइड में राइबोज शर्करा होती है, यानी RNA का जो एकक होता है, जो मोनोमर होता है, उसको राइबोन्यूक्लियोटाइड कहते हैं, और राइबोन्यूक्लियोटाइड में राइबोज शर्करा पाई जाती है। उसमें डीऑक्सीराइबोज शर्करा थी, इसमें राइबोज शर्करा होती है, डीऑक्सीराइबोज नहीं होती है। और ये थ्री प्राइम से फाइव प्राइम फास्फोडाइस्टर बंड द्वारा जुड़े होते हैं, यानी तीन डैश से पांच डैश द्वारा जुड़े होते हैं, क्योंकि एक ही सूत्री होता है इसलिए थ्री प्राइम से पांच प्राइम दिशा में होता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो RNA के राइबोन्यूक्लियोटाइड्स जो होते हैं ये चार तरीके के होते हैं। एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट या इसी को एएमपी शॉर्टकट में कहते हैं, या दूसरे नाम से जाना जाए तो एडिनिलिक अम्ल कहा जाता है। और दूसरा है ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट। ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट को शॉर्टकट में जीएमपी कहा जाता है और इसे ही ग्वानिलिक अम्ल भी कहा जाता है। फिर अगला है साइटोडीन मोनोफॉस्फेट या इसी को सीएमपी कहते हैं, सीएमपी या इसे ही साइटिडिलिक अम्ल कहा जाता है। फिर चौथा है यूरिडीन मोनोफॉस्फेट या यूएमपी या इसे यूरिडिलिक अम्ल कहते हैं। तो इस प्रकार से RNA में चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं। कौन कौन से? एडिनिलिक अम्ल, ग्वानोलिक अम्ल, साइटिडिलिक अम्ल और यूरिडिलिक अम्ल। तो ये चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड्स हो गए। RNA में पिरिमिडीन क्षारक थायमीन के स्थान पर यूरेसिल होता है, यानी कि जो पिरिमिडीन क्षारक होता है उसमें थायमीन, थायमीन के स्थान पर यहाँ पर यूरेसिल पाया जाता है, जबकि DNA में क्या था? थायमीन था, यहाँ पर क्या है? यूरेसिल होता है। तो जब DNA का डबल हेलिक्स वाला Structure आपको समझाया था तो उसमें बताया कि यूरेसिल RNA में पाया जाता है और किसके स्थान पर पाया जाता है? तो थायमीन के स्थान पर यूरेसिल होता है। इस तरह से RNA में पाए जाने वाले नाइट्रोजन बेस क्षार होंगे एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। यानी इस प्रकार से जो नाइट्रोजन क्षार पाए जाएंगे उन्हें क्या कहेंगे? एडेनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। ये चार प्रकार के पाए जाते हैं। फिर आते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट है एक सूत्री RNA अणु की पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के बीच में इंट्रामोलिकुलर पेयरिंग पाया जाता है। जो एक सूत्री RNA अणु होता है उसमें जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला होती है, एक सूत्री होता है तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखला के जो राइबोन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनके बीच में इंट्रामोलिकुलर पेयरिंग पाई जाती है। और जो ये इंट्रामोलिकुलर पेयरिंग होती है इसका कार्य क्या होता है? यह एक सूत्री RNA को स्थिरता प्रदान करती है और इसीलिए जो RNA का वलयक होता है वो काफी मुड़ा तुड़ा हुआ होता है।
चलिए अब आपको बताते हैं कि RNA कितने प्रकार के होते हैं। तो RNA तीन प्रकार के होते हैं मुख्य रूप से। पहला संदेशवाहक या दूत RNA या इसे मैसेंजर RNA और शॉर्टकट में एमआरएनए बोला जाता है। फिर दूसरा है अभिगमन या ट्रांसफर RNA या इसी को टीआरएनए कहते हैं। और फिर तीसरा है राइबोसोमल RNA या इसी को आरआरएनए बोला जाता है। तो चलिए पहले को जान लेते हैं। पहला है संदेशवाहक या दूत RNA या मैसेंजर RNA. तो यह केंद्रक में स्थित क्रियात्मक जीन के DNA के अनुलेखन से बनता है, यानी ट्रांसक्रिप्शन से बनता है। जो DNA का ट्रांसक्रिप्शन होता है उससे बनता है। पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के संश्लेषण में एमिनो अम्ल को निश्चित क्रम को निर्धारित करने की सूचना एमआरएनए में होती है। जो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला होती है, जो चेन होती है, उसके संश्लेषण में अमीनो अम्ल जो होते हैं उनको निश्चित क्रम में निर्धारित करना इसका कार्य होता है, निश्चित क्रम उनको प्रदान करता है एमआरएनए, ये इसका कार्य होता है। अनुलेखित संदेश की प्रतिलिपि को लेकर यह केंद्रक से बाहर साइटोप्लाज्म में पहुंचता है और राइबोसोम से जुड़कर पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के संश्लेषण में एमिनो अम्ल के क्रम को निर्धारित भी करता है और फिर राइबोसोम से जुड़ करके पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के संश्लेषण में यानी इसको बनाने में एमिनो अम्ल के क्रम को निर्धारित करता है। प्रत्येक प्रकार के प्रोटीन के लिए एक विशेष एमआरएनए होता है। हर एक तरीके की जो प्रोटीन होती है उसमें एक विशेष प्रकार का एमआरएनए पाया जाता है। जैकब और मोनाड जो दो वैज्ञानिक थे, इन्होंने संदेशवाहक या दूत RNA का नाम दिया था। अगर पूछा जाए कि दूत RNA की खोज किसने की, इसका नाम किसने दिया, तो जैकब, और जैकब के बाद दूसरा मैंने नाम बताया मोनोड, इन्होंने दिया था। फिर आते हैं दूसरे प्रकार के अभिगमन RNA पर या अंतरण RNA पर, अथवा इसी को ट्रांसफर RNA कहा जाता है। तो टीआरएनए अणु कोशिका द्रव्य में उपस्थित एमिनो अम्लों के अणुओं के राइबोसोम तक ले जाते हैं। जो कोशिका द्रव्य में उपस्थित होते हैं एमिनो अम्ल, उनको उनके अणुओं को राइबोसोम तक पहुंचाते हैं। जो टीआरएनए होते हैं क्या कार्य करते हैं, कोशिका द्रव्य में जो अमीनो अम्ल पाए जाते हैं उनके अणुओं को राइबोसोम तक ले जाते हैं और राइबोसोम पर लगे एमआरएनए पर यथास्थान जुड़कर अमीनो अम्ल अणुओं को पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में विशिष्ट क्रम में फिट कर देते हैं। अब जो राइबोसोम पर एमआरएनए जुड़ा होता है, जुड़ करके उसके क्या बताया कि अमीनो अम्ल अणुओं को पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में विशिष्ट क्रम में फिट करते हैं, इनको फिट करने का कार्य करते हैं। यह काम पूरा हो जाने पर टीआरएनए अणु कोशिका द्रव्य में वापस लौट आते हैं और जैसे ही काम पूरा हो जाता है ये फिर से अपने स्थान पर यानी कोशिका द्रव्य में वापस लौट आते हैं और फिर से अपना कार्य दोहराते रहते हैं। इस तरह से अपना यही कार्य बार बार करके करते रहते हैं।
अब टीआरएनए का कार्य क्या होगा? टीआरएनए अणु अमीनो अम्लों को राइबोसोम तक ले जाते हैं, जो अमीनो अम्ल होते हैं उनको राइबोसोम तक पहुंचाते हैं और एमआरएनए के कोडान के रूप में उन्हें पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला में स्थापित करते हैं। यह कुल मिलाकर के टीआरएनए का कार्य होगा। फिर आते हैं राइबोसोमल RNA या आरआरएनए पर। तो राइबोसोमल RNA राइबोसोम में होते हैं। जो राइबोसोमल RNA है ये क्या करता है कि प्रोटीन अणुओं के साथ जुड़ जाता है और जुड़ने के बाद राइबोसोम के सब यूनिट को बनाता है। सब यूनिट जो उसकी होती है उसको निर्माण करता है। इस प्रकार से RNA संरचनात्मक अणु है, जबकि एमआरएनए और टीआरएनए सक्रियात्मक अणु होते हैं, यानी फंक्शनल अणु होते हैं। इसी कारण कोशिका में इनकी संख्या सबसे अधिक पाई जाती है। कोशिका के कुल RNA का 80% भाग आरआरएनए होता है। कोशिका में जो कुल RNA पाए जाते हैं उसका 80% भाग आरआरएनए होता है। प्रत्येक राइबोसोम का लगभग 65% भाग आरआरएनए का तथा शेष 35% भाग प्रोटीन का बना होता है।